Hello students, welcome to this second part of your chapter Mineral and Energy Resources. So बच्चों, हमने पहले पार्ट में यानी कि पार्ट वन में हमने क्या देखा, हमने देखा कि मिनरल्स क्या होते हैं, ठीक है, और मिनरल्स कहाँ पाए जाते हैं। उसके अलावा हमने मिनरल्स के कितने टाइप्स होते हैं वो भी हमने देखा। उसके अलावा मिनरल्स में से हमने आयरन ओर के बारे में हमने पढ़ा कि आयरन ओर क्या होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं और इनका यूजेस क्या है, यानी कि आयरन ओर का यूजेस क्या है और आयरन ओर हमारे भारत में कहाँ कहाँ पाया जाता है। ये था हमने पहला पार्ट में। तो बच्चों आज हम देखेंगे बाकी मिनरल्स जैसे कि मैंगनीज, कॉपर, बॉक्साइट, हम देखेंगे इनके यूजेस और इनके लोकेशन यानी कि कौन-कौन सा स्टेट में ये पाए जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर नंबर टू, यानी सबसे पहला तो हमने आयरन ओर हमने देख लिया। सो नंबर टू है यहाँ पर मैंगनीज, ठीक है। मैंगनीज यहाँ पर स्पेलिंग में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, कोई बात नहीं, ठीक है। मैंगनीज सबसे पहले देखते हैं इसका यूजेस। सो पहला पॉइंट है आपका India ranks third in world for the production, यानी कि मैंगनीज के प्रोडक्शन में इंडिया थर्ड नंबर पर आता है, यानी कि तीसरा नंबर पर आता है, ठीक है। Important minerals for making iron and steel, अगर हम इसकी इस्तेमाल की बात करें यानी कि इसके यूजेस की अगर हम बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट Mineral है ये for making iron and steel. Iron and steel बनाने के लिए सबसे important mineral. Also use for manufacturing bleaching powder, insecticide, dry batteries and china clay. उसके अलावा बच्चों मैंगनीज को ब्लीचिंग पाउडर मैन्युफैक्चरिंग के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इंसेक्टिसाइड यानी कीड़े मारने वाले जो दवाइयां होते हैं उसे बनाने में भी इस्तेमाल किया जाता है। उसके अलावा ड्राई बैटरीज, ड्राई बैटरीज आपने देखे होंगे, कार के बैटरीज जो होते हैं या फिर आपके बाइक्स के बैटरीज जो होते हैं, ये बैटरीज यानी कि इसे ड्राई बैटरीज कहते हैं। तो ड्राई बैटरीज बनाने के लिए, उसके अलावा चाइना क्ले बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। तो बच्चों एज ए एलोय यह क्या करता है, ये ब्रिटलनेस को कम कर देता है। किसका? स्टील का जो ब्रिटलनेस होता है यानी कि जो कठोरता होता है, यानी कि जिस, जिस जो टूटने की संभावना जिसमें होती है उसे कम कर देता है और उसे क्या देता है, उसे स्ट्रेंथ देता है, यानी कि स्टील को मजबूत बनाता है। It makes steel strong, remove impurities and make it non corrosive. ये क्या करता है, मैंगनीज क्या करता है बच्चों, मैंगनीज स्टील को स्ट्रांग बनाता है जैसे कि मैंने कहा, और इसमें जितने भी इंप्योरिटीज होते हैं उसको रिमूव करते हैं और बच्चों उसे नॉन कोरोसिव भी बनाते हैं। Now it is use in creating alloy with aluminium to produce a metal that is resistant of corrosion. एक और इसका यूज है बच्चों, इसे, ठीक है, इसे एलॉय बनाने में इस्तेमाल किया जाता है, किसके साथ, एल्यूमिनियम के साथ, ठीक है, जिससे एक नया मेटल बन के आता है जो कि कोरोजन रेसिस्टेंट होता है, यानी कि उसमें कोरो-, कोरोजन नहीं लगता, यानी कि वो, वो खराब नहीं होता, उसमें कोई किसी भी तरह का खराबी नहीं पड़ता। It is also use in manufacturing ferromanganese, silicomanganese and chromomanganese, ठीक है। इसके अलावा बच्चों जो मैंगनीज जो होते हैं इससे फेरोमैंगनीज भी बनाए जाते हैं, सिलिको मैंगनीज भी बनाए जाते हैं और क्रोमो मैंगनीज भी बनाए जाते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट है आपका preparation of organic and inorganic chemicals. बच्चों मैंगनीज का इस्तेमाल करके ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक केमिकल्स भी बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको सारा पॉइंट्स दिया है, आपको इनमें से कोई तीन चार पॉइंट्स आपको याद रख लेना है कि इनका यूजेस कहाँ कहाँ होता है, उससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, ठीक है। Distribution of manganese in India, यानी कि इंडिया में, यानी कि भारत में मैंगनीज कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। तो सभी स्टेट्स में अगर हम देखें तो ओडिशा जो है वो लीडिंग प्रोड्यूसर है। सो पहला ओडिशा ये लीडिंग प्रोड्यूसर है, यानी कि सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन मैंगनीज का ओडिशा में होता है। तो बच्चों अगर हम माइनिंग की अगर हम बात करें ओडिशा में, तो ये है आपका सुरदागर, कोरापुट, बोलांगीर, संबलपुर, कालाहांडी, क्योंझार, मयूरभंज, ये सारे डिस्ट्रिक्ट में पाए जाते हैं, ठीक है। तो याद रखना Odisha leading producers, minings are in Sundargarh, Koraput, Bolangir, Sambalpur, Kalahandi, Keonjhar and Mayurbhanj, ठीक है। नेक्स्ट है आपका Karnataka and it is the second largest producer. Okay, deposits are found in Tumkur district, Ballari district, Shivamogga district and Chitradurga district. Okay, so these are the states, uh, these are the districts of Karnataka where deposits of manganese can be found. Okay, produce about 30% production, यानी कि भारत में जितना भी प्रोडक्शन होता है उस, उसका 30% प्रोडक्शन कर्नाटक में होता है। उसके अलावा बच्चों आपको महाराष्ट्र में भी मिलेगा, नागपुर, भंडारा और रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। और बच्चों manganese, the manganese found here is of high quality, यानी कि महाराष्ट्र में जो मैंगनीज पाया जाता है वो काफ़ी हाई क्वालिटी वाले होते हैं और इसका बहुत ही ज़्यादा डिमांड है मार्केट में। उसके अलावा बच्चों मध्य प्रदेश में आपको मिलेंगे, मध्य प्रदेश के स्पेशली छिंदवाड़ा और बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलेंगे। गुजरात में आपको पंचमहल और बड़ोदरा डिस्ट्रिक्ट में आपको यहाँ पर मैंगनीज मिलेंगे। उसके अलावा बच्चों अगर आप राजस्थान के बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में जाओगे, बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, तो भी आपको यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, मैंगनीज का डिपॉजिट आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा बच्चों अगर हम आंध्र प्रदेश की बात करें, आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम, कुरनूल और श्रीकाकुलम डिस्ट्रिक्ट में मैंगनीज पाया जाता है, ठीक है। तो ये था manganese. So next students we have bauxite. Okay, India is third largest producer in the world, यानी कि दुनिया में अगर हम देखें तो तीसरा नंबर पर आता है for the production of bauxite. It is a rock consisting of hydrated aluminium oxide. अगर हम बॉक्साइट की बात करें तो ये क्या है, एक रॉक है, एक, एक रॉक है जिसमें हाइड्रेटेड एल्यूमिनियम ऑक्साइड होते हैं। हाइड्रेटेड मतलब वाटर एडेड, यानी कि पानी ऐड किया हुआ, हाइड्रेटेड, हाइड्रेटेड एल्यूमिनियम ऑक्साइड। और बच्चों अगर हम इसकी यूजेस की अगर हम बात करें बॉक्साइट की, so it is a raw material for making aluminium, यानी कि एल्यूमिनियम बनाने के लिए ये रॉ मटेरियल है, यानी कि इससे एल्यूमिनियम बनाया जाता है। Used for making aircraft, ships and utensils etcetera.
और उसके अलावा बच्चों एयरक्राफ्ट बनाने के लिए, शिप्स जहाज बनाने के लिए, उसके अलावा यूटेंसिल्स, जो भी यूटेंसिल्स बर्तन वगैरह बनाने के लिए भी बॉक्साइट का इस्तेमाल किया जाता है। Third, use in electrical industries for its good conductivity. चूंकि बच्चों बॉक्साइट जो होता है वो very good conductor of heat and electricity होता है, जिसके कारण से इसे इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री में भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर आपको लिखा है use in electrical industries for its good conductivity, क्योंकि इसका कंडक्टिविटी गुड है, अच्छा है, इसीलिए इसे इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज में भी इस्तेमाल किया जाता है। Use for making headlight reflectors, mirrors and telescope. उसके बाद अगर हम इसकी इस्तेमाल यूजेस की अगर हम बात करें बच्चों, तो हेडलाइट रिफ्लेक्टर्स बनाने में, मिरर्स बनाने में या फिर टेलीस्कोप बनाने में भी इस्तेमाल किया जाता है। हेडलाइट रिफ्लेक्टर तो आपको पता ही होगा, बाइक्स या फिर, अ, जो गाड़ियाँ होते हैं उसमें जो रिफ्लेक्टर होते हैं ना हेडलाइट के, उसे, ठीक है। आगे it is also used in cement, और, अ, बॉक्साइट को सीमेंट में भी इस्तेमाल किया जाता है, केमिकल्स में भी इस्तेमाल किया जाता है बच्चों, सोडा कैंस में भी इस्तेमाल किया जाता है। उसके अलावा डिश वॉशर यानी कि जो बर्तन धोते हैं उसमें भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है।
Now students, distribution of bauxite in India.
यानी कि भारत में, इंडिया में कहाँ कहाँ बॉक्साइट पाया जाता है, तो यहाँ पर उड़ीसा पहला स्टेट है। उड़ीसा, उड़ीसा में Kalahandi district, Balangir district, Koraput district, Sundargarh district और संबलपुर डिस्ट्रिक्ट, ये सारे डिस्ट्रिक्ट है जहां पर आपको बॉक्साइट मिलेंगे। उसके अलावा बच्चों मध्य प्रदेश, उसके अलावा बच्चों मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश में आपको मंडला डिस्ट्रिक्ट और बालाघाट डिस्ट्रिक्ट, ये दो स्टेट है, दो डिस्ट्रिक्ट है जो कि लीडिंग प्रोड्यूसर है इन मध्य प्रदेश। यानी उसके अलावा भी बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट है जहां पर थोड़ा बहुत, अ, बॉक्साइट का प्रोडक्शन होता है, लेकिन मंडला डिस्ट्रिक्ट और बालाघाट डिस्ट्रिक्ट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट और लीडिंग प्रोड्यूसर है मध्य प्रदेश में। तो बच्चों नेक्स्ट है छत्तीसगढ़। यहाँ पर आपको Maikal range of hill in Bilaspur, उसके बाद दुर्ग, उसके बाद आपको रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में आपको क्या मिलेंगे, बॉक्साइट मिलेंगे। So here it is written Maikal range of hill in Bilaspur, Durg and Raigarh district are important producers. और उसके अलावा महाराष्ट्र में भी आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर बॉक्साइट, रत्नागिरी, सतारा और पुणे डिस्ट्रिक्ट में, तमिलनाडु, सालेम, नीलगिरी और मदुराई डिस्ट्रिक्ट। सो बच्चों आपको क्या करना है, यहाँ पर सारे के सारे आपको याद, नाम याद रखने का जरूरत नहीं, आप कुछ स्टेट्स के नाम याद रखिए और उनके कुछ डिस्ट्रिक्ट के नाम याद रखिए, दो तीन दो तीन अगर आप याद रखोगे तो भी चल जाएगा, एटलीस्ट तीन या फिर चार, ठीक है। Now students next we have here number four mineral, that is copper. Okay, so copper is highly ductile, strong and good conductor of electricity. तो बच्चों कॉपर जो होता है, कॉपर Mineral, कॉपर जिसे हम क्या कहते हैं, तांबा कहते हैं, राइट, हिंदी में तांबा। तांबा जो होते हैं वो हाईली डक्टाइल होते हैं। अब डक्टाइल का मतलब क्या आता है, डक्टाइल मेटल का एक ऐसा प्रॉपर्टी होता है जिससे हम उसे लंबा तार में हम पीट सकते हैं, यानी कि उसे हम तार में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो कॉपर को हम बहुत पतला तार में भी हम पीट सकते हैं और उसे हम बहुत पतला तार भी उससे हम बना सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर लिखा है हाईली डक्टाइल एंड स्ट्रॉन्ग। उसके अलावा ये बहुत स्ट्रॉन्ग भी होता है और गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी होता है। तो आप देखते होंगे जितने भी आपके घर में वायर्स लगे हुए हैं, ये सारे के सारे वायर्स जो है मैक्सिमम, सारे तो मैं नहीं कह सकता, मैक्सिमम वायर्स जो है वो किसके बने होते हैं, कॉपर के बने होते हैं। क्यों? क्योंकि ये हाईली डक्टाइल है, क्योंकि इसे हम बहुत पतला तार भी बना सकते हैं। उसके अलावा ये बहुत ही गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। Now uses, so the uses of copper is universal in India students, यानी कि जो कॉपर का यूजेस है इंडिया में यूनिवर्सल है। Even in the early days of civilization copper was use for making arms, ammunitions and utensils. ठीक है, आगे क्या है, it has great demand in industrial field. अगर हम इसकी डिमांड की बात करें तो स्पेशली इंडस्ट्रियल फील्ड में इसका बहुत ही ज़्यादा डिमांड। सो अगर हम कॉपर की बात करें बच्चों तो इसका बहुत ही ज़्यादा डिमांड है कहाँ, इंडस्ट्रियल फील्ड में, इंडस्ट्रीज में। ठीक है, क्यों? Because of its high ductility, क्योंकि, क्योंकि इसका हाई डक्टिलिटी प्रॉपर्टी से, उसके अलावा high thermal and electrical conductivity, क्योंकि ये बहुत ही हम कह सकते हैं बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी हम इसे कह सकते हैं। ठीक है, it is use in electrical machinery, automobiles industries, stainless steel and telephones. यहाँ बच्चों कोमा नहीं लगाया गया तो कंफ्यूज मत होना। और इसके अलावा बच्चों कॉपर को मशीनरी में भी इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि इलेक्ट्रिकल मशीनरी में भी इस्तेमाल किया जाता है, वायर्स बनाने, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट बनाने में इस्तेमाल किया जाता है, ऑटोमोबाइल्स में इस्तेमाल किया जाता है, आ, उसके अलावा स्टेनलेस स्टील बनाने में इस्तेमाल किया जाता है, टेलीफोन्स वगैरह बनाने में भी इसका इस्तेमाल होता है। ओके बच्चों, is also use in railway equipment industries and other engineering works. Since it is fairly resistant of atmospheric corrosion, is widely used for making alloys such as brass and tin as bronze. तो उसके अलावा बच्चों क्योंकि ये कॉपर जो है आपका, ये क्या है आपका कॉपर जो है एटमॉस्फेरिक कोरोजन से बचता है, यानी कि इसमें उतना कोरोजन नहीं लगता है, जिसके कारण से इसे एलॉय बनाने में भी इस्तेमाल किया जाता है।
So now students, distribution of copper in India, यानी कि भारत में कॉपर कहाँ कहाँ पाए जाते हैं।
So students, uh, if you want to write the notes, then you can write these notes. These notes are very good for the preparation of your examination. Okay, so if you want, then you can take screenshot also, or you can get PDF from me too. Okay, so Madhya Pradesh largest producer, okay, in India, produce nearly 57% of total production in India. यानी कि भारत में जितना भी प्रोडक्शन होता है उसका 57% जो है कौन करता है बच्चों, मध्य प्रदेश में होता है। Largest deposit in state are Taregaon and in Balaghat district. Okay, यानी कि मध्य प्रदेश में भी अगर हम लार्जेस्ट डिपॉजिट की अगर हम बात करें तो वो है आपका तारेगांव और बालाघाट डिस्ट्रिक्ट। दूसरा नंबर पे आता है राजस्थान। राजस्थान में अगर हम देखें found at Khetri Singhana belt, Rajasthan में खेतरी सिंघाना बेल्ट जो कि झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है वहां पर पाया जाता है। उसके अलावा भी बहुत सारा माइंस यहाँ पर राजस्थान में आपको देखने को मिलेंगे। राजस्थान में अजमेर में है, अलवर में है, भीलवाड़ा में है और चित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेंगे। आगे है झारखंड की अगर हम बात करें तो झारखंड जो है थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उसके बाद झारखंड। ठीक है, कॉपर के जो है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर में थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है आपका झारखंड। और झारखंड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको माइन देखने को मिलेगा हजारीबाग और पलामू डिस्ट्रिक्ट में। इसके अलावा संथाल परगना और गया डिस्ट्रिक्ट में भी आपको देखने मिलेंगे। तो बच्चों यहाँ पर हमारा चैप्टर जो है वो खत्म हो चुका है। ठीक है, कोई बड़ा चैप्टर नहीं था, बहुत छोटा चैप्टर था, इसे हमने दो वीडियो में भी हमने कंप्लीट कर दिया। अगर आपने अगर पहला पार्ट यानी फर्स्ट पार्ट अगर नहीं देखा है तो आप जाके उसे देख सकते हो। तो बच्चों होप आशा करता हूँ कि आपको चैप्टर समझ में आए और आपको क्या करनी है, आपको सारे नोट्स यहाँ से लिख लेनी है। ठीक है, वीडियो को वीडियो का पॉज कीजिए, उसके बाद आप नोट्स लिख लीजिए या फिर आप मुझसे PDF ले लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।